International day for monuments and sites, जिसको वर्ल्ड हेरिटेज डे भी बोलते हैं, ये 18 अप्रैल को मनाया गया। इसका थीम था complex past diverse futures. World liver day 19 April को मनाया गया और नेशनल सिविल सर्विस डे 21 अप्रैल को मनाया गया। अर्थ डे की बात करते हैं। अर्थ डे 22 अप्रैल को मनाया गया और इस बार इसका थीम था restore our earth, restore our earth. अब देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट लोग जिनकी डेथ हो गई। मशहूर तमिल फ़िल्मों के एक्टर विवेक, इनकी डेथ हो गई। सीबीआई के पूर्व डायरेक्टर रंजीत सिन्हा, इनकी डेथ हो गई। एक कंपनी है एंजल ब्रोकिंग, इसके सीईओ थे विनय अग्रवाल, इनकी डेथ हो गई। फुटबॉल में ओलंपिक्स खेल चुके हमारे महान खिलाड़ी फुटबॉल के अहमद हुसैन लाला, इनकी डेथ हो गई। इन्होंने 1956 में जो मेलबर्न ओलंपिक्स थे उसमें इंडिया को रिप्रेजेंट किया था। आसाम के पूर्व मुख्यमंत्री भूमिधर बर्मन की डेथ हो गई। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति, पूर्व उपराष्ट्रपति वॉल्टर मोंडेल की डेथ हो गई। ये अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट थे। जी वेंकट सुबैया, ये कन्नड़ भाषा के लेक्सिकोग्राफर थे, कन्नड़ लेखक और लेक्सिकोग्राफर। लेक्सिकोग्राफर होता है जो डिक्शनरी वगैरह कंपाइल करता है, शब्दों का कंपाइलेशन करता है। इनकी डेथ हो गई। आरबीआई के गवर्नर, पूर्व गवर्नर एम नरसिम्हा, इनकी डेथ भी हो गई। भाजपा के वरिष्ठ नेता बच्ची सिंह रावत की डेथ हो गई। ये पूर्व यूनियन मिनिस्टर भी रह चुके थे। मराठी फ़िल्मों के निर्देशक सुमित्रा भवे की डेथ हो गई और कर्नाटक यक्षगण अकेडमी के प्रेसिडेंट मशहूर कन्नड़ लेखक एम ए हेगड़े की डेथ हो गई। अब हम बहुविकल्पीय प्रश्नों पे लौटते हैं, तो शुरू करते हैं। हमारा पहला सवाल है कि नेशनल स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल यानी राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद, इसकी पहली बैठक हुई अभी अभी, फ़र्स्ट मीटिंग हुई, तो इसका चेयरमैन कौन था, अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? इसकी अध्यक्षता की गई पीयूष गोयल के द्वारा। पीयूष गोयल जो हैं हमारे वाणिज्य यानी कॉमर्स मिनिस्टर भी हैं, रेल मंत्री भी हैं, दोनों हैं, याद रखिए। कौन सा मंत्रालय है भारत का जिसने अभी अभी ईट स्मार्ट सिटीज चैलेंज और ट्रांसपोर्ट फॉर ऑल चैलेंज, ये दोनों चैलेंज लॉन्च किए थे? ये लॉन्च किए थे हमारे आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने, यानी ministry of housing and urban affair. और आपको बता दूँ कि जो हमारा आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय है, इन्होंने अभी अभी दो पोर्टल भी लॉन्च करे हैं। एक का नाम है ई संपदा, ई संपदा और दूसरे का नाम है ई धरती जियो, ई धरती जियो। इसके अलावा इन्होंने एक ईज ऑफ़ लिविंग इंडेक्स भी शुरू करा था, जो बताता है कि भारत का सबसे ज़्यादा रहने लायक शहर कौन सा है। तो बड़े शहरों में है बेंगलोर और छोटे शहरों में है Shimla. Ease of living index. एक इंडेक्स लॉन्च और किया था इन्होंने, म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स, जो बताता है किस शहर के नगर निगम ने काम सबसे अच्छा करा है। तो बड़े शहरों में था बेस्ट इंदौर और छोटों में नई दिल्ली नगर निगम। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। एक कंपनी है स्पोर्ट्स एक्सचेंज, इन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? ये खिलाड़ी कौन है जो फोटो में आप देख रहे हैं यहाँ पे? इनका नाम है पृथ्वी शॉ, क्रिकेट खिलाड़ी हैं पृथ्वी शॉ, ये बने हैं ब्रांड एम्बेसडर स्पोर्ट्स एक्सचेंज के।
कौन सा देश है जहाँ पे विश्व टेबल टेनिस चैंपियनशिप होगी? वर्ल्ड टेबल टेनिस चैंपियनशिप, ये तेईस से उनतीस नवंबर तक होगी। इस बार इसका आयोजन कौन करेगा? ये होगी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ़ अमेरिका में। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ़ अमेरिका और जो इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन है, जिसको हम बोलते हैं आईटीटीएफ उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? उसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के शहर लॉजेन में है। स्विट्जरलैंड के शहर लॉजेन में है। कौन सी कंपनी है जिसने भारत का पहला India's first high speed commercial व्यावसायिक डिलीवरी इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाया है? यह बिजली से चलने वाला स्कूटर है और ये भोजन वगैरह की डिलीवरी के काम आएगा। इसका स्कूटर का नाम है हरमीज 75 ये किसने बनाया है? इस स्कूटर को बनाया है कबीरा मोबिलिटी ने। कंपनी का नाम है कबीरा मोबिलिटी और ये गोवा की कंपनी है। गोवा। पंजाब नेशनल बैंक ने कौन सी डिजिटल पहल शुरू करी है जिसमें जो कस्टमर्स हैं उनकी मतलब बेसिकली उनको ये फैसिलिटी दी जाएगी कि वो जितने भी बैंक ब्रांच के ट्रांजैक्शन होते हैं उनको अप्रूव कर सकें। ठीक है ना? यानी कि कोई भी बैंक से लेन देन हो रहा है अगर डिजिटल तो ग्राहक उसको खुद शुरू करेंगे और खुद ही उसको अधिकृत करेंगे, वैलिडेट करेंगे। तो इस पहल का नाम क्या है? इसका नाम है PNB at ease. PNB at ease. और पीएनबी के मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? पंजाब नेशनल बैंक के S S Mallikarjun Rao. S S Mallikarjun Rao. भारतीय रिज़र्व बैंक ने अनाउंस करा है एक रेगुलेशन रिव्यू अथॉरिटी बनेगी, right? Regulation review regulation review मतलब होता है जो आरबीआई के कानून वगैरह हैं उनकी समीक्षा करें, उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस उनके जो भी हैं उनको रिव्यू करें, उनकी समीक्षा करें। तो इसके चेयरमैन कौन होंगे? इसके चेयरमैन होंगे एम राजेश्वर राव। एम राजेश्वर राव, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विजडन के द्वारा leading cricketer in the world यानी साल का बेस्ट क्रिकेट खिलाड़ी का अवार्ड किसे मिला है? तो यहाँ पे आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे सारे अवार्ड लिखे हैं मैंने। तो जो बेस्ट खिलाड़ी हैं वो हैं विजडन की तरफ़ से बेन स्टोक्स, इंग्लैंड के ऑलराउंडर बेन स्टोक्स। दूसरे साल लगातार दुनिया के बेस्ट खिलाड़ी डिक्लेयर किए गए और यहाँ पे विराट कोहली जो हैं, भारत के कप्तान विराट कोहली, उनको विजडन के द्वारा almanack one day player of the two two thousand ten यानी कि 2010 से लेके 2019 तक के जो 10 साल हैं उनका बेस्ट क्रिकेट खिलाड़ी डिक्लेयर किया गया है 2010 के दशक के लिए विराट कोहली को। इसी तरह से 1990 का जो दशक था, यानी 1990 से 1999 तक बेस्ट खिलाड़ी रहे सचिन तेंदुलकर, और 1980 से लेके उन्नीस सौ नवासी तक 1980 से 1989 तक जो बेस्ट खिलाड़ी रहे हमारे वो थे कपिल देव, ऑलराउंडर कपिल देव। इतना ही नहीं, जो वुमेन की, जैसे Ben Stokes player of the year है, महिलाओं में प्लेयर ऑफ द ईयर कौन है? वो है ऑस्ट्रेलिया की खिलाड़ी जिनका नाम है बेथ मूनी। ये रही leading women cricketer in the world. और टी ट्वेंटी में दुनिया के बेस्ट खिलाड़ी कौन रहे पिछले साल? ये रहे वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी किरण पोलार्ड। किरण पोलार्ड। तो जितने आप याद रख सके उतना अच्छा है। Centre for development of advance computing, जिसे सीडीएसी बोलते हैं, इसने अपना कौन सा स्थापना दिवस अभी अभी मनाया? तो इनका अभी ये चौंतीसवां स्थापना दिवस था, चौंतीसवां स्थापना दिवस था। और ये जो सीडीएसी है हमारे आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्रालय के अधीन आता है, जिसके हमारे जो मंत्री हैं वो हैं रविशंकर प्रसाद।
अभी अभी भारत के कौन से राज्य में 210 मेगावाट क्षमता का उमनगोट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट यानी उमनगोट जल विद्युत परियोजना बन रही है? तो उमनगोट एक नदी का नाम है, इस पर यह बन रही है और ये नदी बहती है मेघालय में। तो आंसर है मेघालय। उमनगोट एक बहुत ही साफ़ नदी है, इसको लेकर प्रोटेस्ट भी चल रहे हैं, वहाँ के विलेजर्स जो है प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो मेघालय में ये बन रही है। मेघालय के सीएम कौन है? मेघालय के सीएम है कॉनराड संगमा और सत्यपाल मलिक जो है वो वहाँ के गवर्नर हैं। अभी अभी भारत का कौन सा राज्य है जहाँ पे एक नया थर्मल पावर प्लांट बन रहा है जिसका नाम है यदाद्री, यानी कि यदाद्री थर्मल पावर परियोजना जिसको बोलते हैं ऊर्जा ताप संयंत्र, ये कहाँ पे बन रहा है? तो ये बन रहा है तेलंगाना में। तेलंगाना में बन रहा है, कोयले से बिजली बनाई जाएगी यहाँ पे और इसमें काफ़ी खर्चा भी होगा, लेकिन तेलंगाना की सरकार जो है वो इसे बना रही है। एक और बन रहा है छत्तीसगढ़ में जिसका नाम है K S K Mahanadi power project. K S K Mahanadi thermal power project वो छत्तीसगढ़ में बन रहा है। तो ये बहुत बड़े दो थर्मल पावर प्रोजेक्ट जो है इंडिया में बन रहे हैं। भारत की जो स्पेस एजेंसी है इसरो, इसरो अपना पहला मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन करेगी गगनयान, यानी कि गगनयान हमारा पहला ह्यूमन स्पेस मिशन है। ह्यूमन स्पेस मिशन मतलब होता है जिसमें एक मानव बैठ के अंतरिक्ष यान में अंतरिक्ष में जाएगा। तो इसके लिए वो किसके साथ सहयोग किया है उन्होंने? तो याद रखिए इन्होंने फ्रांस की जो स्पेस एजेंसी है सी एन ई एस उसके साथ भी सहयोग करा है और जो रशिया की है रॉसकॉस्मोस उसके साथ भी करा है। तो सी एन ई एस हमारी मदद कैसे करेगी? सी एन ई एस जो है फ्रांस की स्पेस एजेंसी वो हमें फायर प्रूफ कैरी बैग देगी, फायर प्रूफ कैरी बैग देगी। और जो सी एन ई एस है वो हमारे भारत के जो डॉक्टर हैं, फ्लाइट फिजिशियन बोलते हैं जिन्हें, डॉक्टर भी साथ जाते हैं, फ्लाइट फिजिशियन, उनको ट्रेन करेगी। और जो रशिया है वो हमारे एस्ट्रोनॉट्स को ट्रेन करेगा, यानी जो हमारे अंतरिक्ष वैज्ञानिक है उनको ट्रेन करेगा। तो आंसर है इसका फ्रांस। फ्रांस की स्पेस एजेंसी का नाम है सी एन ई एस। हमारी जो ई कॉमर्स कंपनी है अमेजॉन, उन्होंने भारत में लघु और मझोले उपक्रम, यानी कि जो मीडियम एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस हैं जो, तो उनमें कितना एक राशि रखी है, कितना फंड रखा है कि वो उसमें इन्वेस्ट करेगा। इसका नाम इन्होंने रखा है अमेजॉन संभव वेंचर फंड। तो अमेजॉन जो हमारे छोटे बिजनेसेस हैं उनमें इन्वेस्ट करेगा 25 करोड़ अमेरिकी डॉलर, यानी two two fifty million dollar. तो इसका आंसर है option D, two fifty million dollar. Amazon के सीईओ हैं जेफ बेजोस। अभी अभी एक इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स दिया गया, यानी समावेशी इंटरनेट इंडेक्स फेसबुक के द्वारा। इसमें इंडिया का रैंक क्या था? इसमें इंडिया का रैंक था 49, 49, 49 नंबर पे इंडिया भी था और थाईलैंड भी था। तो इंडिया और थाईलैंड दोनों 49 नंबर पे हैं। और ये है फेसबुक का इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स। इसमें बेसिकली क्या है कि आ, सबसे सस्ता इंटरनेट है पूरी दुनिया में इंडिया का, लेकिन उसके बावजूद समावेशी नहीं है, मतलब हर आदमी तक नहीं पहुंच पा रहा है, इसलिए हमारी रैंक पीछे है। यहाँ पे आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि जो नंबर वन रैंक है वो स्वीडन की है। स्वीडन जो है वो इसमें नंबर वन रहा। अभी अभी मॉस्को इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हुआ, रश, रशिया की जो राजधानी है मॉस्को, वहां पे। इसमें कौन सी मराठी फिल्म है जिसे बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फिल्म का अवार्ड मिला, यानी सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा की फिल्म? तो ये है पुगल्या। पुगल्या फिल्म है, मराठी फिल्म है। और इस फिल्म के डायरेक्टर कौन है? इस फिल्म के डायरेक्टर हैं Vinod Sam Peter. Vinod Sam Peter, ध्यान रखिए।
कंटेनर उत्पादन में आत्मनिर्भरता, यानी self reliance in container production के लिए भारत किसको हब बनाएगा? देखो, कंटेनर होते हैं वो बड़े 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 कंटेनर होते हैं जिनमें सामान रखते हैं हम जहाज़ के अंदर। इंडिया में नहीं बनते हैं, सेवेंटी परसेंट चाइना से खरीदते हैं हम, लेकिन अब इंडिया में कंटेनर बना करेंगे भावनगर गुजरात में। तो इसका आंसर है भावनगर। भावनगर गुजरात में जो है इसे कंटेनर हब एक बनाया जाएगा जहां पे कंटेनर बना करेंगे। कौन सा फॉरेन बैंक है, कौन सा विदेशी बैंक है जो भारत से बाहर निकल रहा है, यानी भारत में अपना पूरी तरह से उपभोक्ता बैंकिंग व्यवसाय बंद कर रहा है? तो ये बैंक है सिटी बैंक। और आपको बता दूं, सिटी बैंक के अलावा एक साउथ अफ्रीका, सिटी बैंक तो अमेरिका का है, ठीक है, सिटी बैंक तो अमेरिका का है, बाहर निकल गया है। एक साउथ अफ्रीका का बैंक भी है जिसका नाम है First Rand, F I R S T, first R A N D Rand, First Rand, वो भी भारत से बाहर निकल गया है। कौन सा भारत का आईआईटी है जिसने सरफेस एनहांस्ड रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी बनाई है? ये डेंगू का जो इलाज है सिर्फ एक घंटे में कर देगी, मतलब उसका डायग्नोसिस कर देगी, ठीक है। तो डेंगू अगर आपको पता करना है कि डेंगू आपको है या नहीं, तो एक घंटे में टेस्ट का रिजल्ट आ जाएगा। सरफेस एनहांस्ड रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी, इसको बनाया है भारत में आईआईटी दिल्ली ने। तो आंसर है आईआईटी दिल्ली। एक कंपनी है एलिस्ता, इसके इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट आते हैं एलिस्ता के। इन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? इनके ब्रांड एम्बेसडर होंगे सुरेश रैना। सुरेश रैना अभी रिटायर हो गए हैं, क्रिकेट खेलते थे सुरेश रैना। पहली भारत की महिला कौन है जिसने एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में, एशियाई कुश्ती प्रतियोगिता में लगातार दो बार स्वर्ण पदक जीता? क्या नाम है इनका? इनका नाम है सरिता मोर। और अभी इन्होंने कजाकिस्तान, कजाकिस्तान है ना, कजाकिस्तान की, कजाकिस्तान की राजधानी नूर सुल्तान है, लेकिन कजाकिस्तान में एक शहर और है जिसको बोलते हैं अलमाटी। तो अलमाटी जो है वहां पे प्रतियोगिता हुई थी एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप, उसमें उनसठ किलोग्राम, 59 किलोग्राम कैटेगरी में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। तो दो बार लगातार इन्होंने जो है एशियन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। इससे पहले 2020 में एशियन चैंपियनशिप हुई थी दिल्ली में, उसमें, और अब 2021 में, तो दो साल लगातार एशियाई कुश्ती प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली बन गई है सरिता मोर। नाम मत भूलना, बिल्कुल एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। कौन सा बैंक है जो मास्टर कार्ड के साथ मिलकर पे बाय बैंक ऐप लॉन्च करी है जिन्होंने पे बाय बैंक को लॉन्च कराया आरबीएल बैंक, जिसको बोलते हैं रत्नाकर बैंक लिमिटेड, यानी आरबीएल बैंक। भारत ने अभी अभी एक युद्धाभ्यास किया खंजर, ये कौन से कंट्री के साथ किया? तो खंजर युद्धाभ्यास जो है हम करते हैं किर्गिस्तान के साथ। तो आंसर है किर्गिस्तान। और ये हुआ कहां पे? ये किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में हुआ। बिश्केक ये सबसे पहली बार 2011 में हुआ था और ये आठवीं बार इस बार हुआ था, ठीक है, एट्थ एडिशन था इसका। अभी अभी एक किताब लिखी गई है जिसका नाम है बिलीव। ये किसकी आत्मकथा है, किसकी ऑटोबायोग्राफी है? तो बिलीव जो है ये ऑटोबायोग्राफी है सुरेश रैना की। तो आंसर है सुरेश रैना। हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं, शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक, इन्होंने ड्यूरो की सीरीज नाम का एक स्वच्छता उत्पाद लॉन्च करा है, हाइजीन प्रोडक्ट लॉन्च किया है। आप यहाँ फोटो में देख सकते हैं ड्यूरो की, ये कौन से आईआईटी ने बनाया है? इसको बनाया है आईआईटी हैदराबाद ने। बेसिकली ड्यूरो की क्या है, जहां भी आप बैठते हैं उठते हैं वहां पे ये लगभग 99.99% जो कीटाणु है उनको मार देगा, ठीक है, सिर्फ 60 सेकंड के अंदर। तो ये जगह को स्वच्छ रखता है और कीटाणु रहित रखता है। भारत में कौन सा देश है जो जिसने अपना पहला मेगा फूड पार्क बनाया अभी अभी भारत के अंदर? तो ये बनाया इटली ने।
इटली ने बनाया है और ये जो है गुजरात में बनेगा। और इटली के नए प्रधानमंत्री हैं Mario Draghi D R A G H I Mario Draghi, ध्यान रखिए। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत जो हैं, उन वो कौन सा लेक है, कौन सी झील है, जिसके किनारे उन्होंने एक वाटर स्पोर्ट्स और एडवेंचर इंस्टीट्यूट एडवेंचर इंस्टीट्यूट जो होता है, ये साहसी पर्यटन के लिए होता है, ठीक है, साहसी पर्यटन यानी एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए होता है, वाटर स्पोर्ट्स के लिए। तो कौन सी झील पे बना है ये? तो ये बना है टेहरी लेक पे, टेहरी लेक, और इसका संचालन करेगा Indo Tibetan border police force, यानी इसको मैनेज करेगा, इसको चलाएगा आईटीबीपी। और टेहरी लेक पे आपको याद होगा एक पुल बना था पिछले साल जिसका नाम है डोबरा चांठी, डोबरा चांठी पुल। कौन से मंत्रालय ने जेंडर संवाद नाम का एक कार्यक्रम आयोजित किया? जेंडर संवाद इवेंट ऑर्गेनाइज किसने किया? यह किया मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट यानी ग्रामीण विकास मंत्रालय ने, जिसके मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर। इनमें से कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जिसने my body is my my body is my own, मेरा शरीर मेरा खुद का है, इस नाम से एक वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट जारी करी है? वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट, तो इसको जारी करा है अभी अभी यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड ने, यानी यूएनएफपीए। और यूएनएफपीए जो है इसका हेडक्वार्टर कहां है? यूएनएफपीए का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, New York. Natanz nuclear power plant, Natanz परमाणु संयंत्र, इस पे अभी अभी अटैक हुआ, आक्रमण हुआ, तो ये कहां पे है? तो याद रखिए ये जो है ईरान में है और इस पे अटैक इसराइल ने करवाया था। कौन सा राज्य है जिसने एक जॉइंट कंसल्टेटिव कमेटी बनाई है, यानी कि संयुक्त परामर्श परामर्शदात्री समिति बनाई है, जो इस राज्य के जो खुद के निवासी हैं, इंडिजिनस इनहेबिटेंट हैं, स्वदेशी निवासी, उनको पंजीकृत करेगी, रजिस्टर करेगी। तो ये आ, कर रहा है नागालैंड, नागालैंड इसे कर रहा है। और इस जॉइंट कंसल्टेटिव कमेटी जेसीसी के अध्यक्ष होंगे अभिजीत सिन्हा। इसको नाम दिया गया है R I I N, register of indigenous inhabitant of Nagaland. तो नागालैंड क्या कर रहा है कि जो इस राज्य के खुद के लोग हैं, जो यहाँ बहुत सालों से रह रहे हैं, उनकी एक रजिस्ट्री बना रहा है और इसमें कट ऑफ डेट रखी गई है एक दिसंबर 1963, एक दिसंबर 1963। साइखोम मीराबाई चानू, ये जो है इन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया महिलाओं के 49 किलोग्राम क्लीन और जर्क इवेंट में, ठीक है, भारतोलक हैं ये। तो ये कौन से राज्य से हैं? इन्होंने 119 किलो वजन अभी अभी उठाया, ठीक है, 119 किलो वजन इन्होंने उठाया, जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है, और ये मणिपुर से है, तो आंसर है मणिपुर। तो इन्होंने वैसे टोटल तो 205 किलो उठाया, पहले 86 किलो उठाया, फिर 119 उठाया, तो एक ही बार में 119 उठाया, तो ये अपने आप में रिकॉर्ड है। और 86 पहले उठाया था, 119 बाद में उठाया था, तो इनका पर्सनल बेस्ट हो गया अब 205 किलो, 205 किलो। ये मणिपुर के इम्फाल से हैं, इनका जन्म इम्फाल में हुआ था, मणिपुर की राजधानी में। भारतीय वायुसेना कमांडर सम्मेलन, Indian air force commanders conference, ये हुआ अभी अभी, इसका थीम क्या था? तो ये जो है 16 अप्रैल को हुआ था और इसका थीम था reorienting for the future, reorienting for the future. कौन सी कंपनी है जिसने नुआंस कम्युनिकेशन, ये कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर आधारित एक सॉफ्टवेयर कंपनी है नुआंस कम्युनिकेशन, इसको बहुत महंगी डील 19.7 बिलियन डॉलर में, 19.7 अरब डॉलर में खरीद लिया है। तो नुआंस कम्युनिकेशन को खरीदा है माइक्रोसॉफ्ट ने। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं सत्या नडेला। पंजाब सोना और पंजाब केसर, ये दो नए अभी अभी वैरायटीज बने हैं, कौन से क्रॉप के, किस फसल की किस्में तैयार की गई हैं पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा।
तो ये दोनों किस्में जो हैं, ये टमाटर की हैं। टमाटर। और आपको बता दूँ, इन्होंने बैंगन भी बनाया अभी अभी। इस बैंगन की खास बात यह है कि ये एंथोसाइनिन इसमें काफ़ी अच्छा है। तो इस बैंगन की दो वैरायटी के नाम है पंजाब रौनक और पंजाब भरपूर। पंजाब रौनक और पंजाब भरपूर। और ये जो पंजाब सोना और पंजाब केसर है, टमाटर, इनकी खास बात क्या है? इनमें कैरोटीन की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है। कौन सा कंट्री है जो अपना चाँद पे मिशन करेगा, जिसका नाम है लूना 25 ये अक्टूबर 2021 तक ही कर देगा। चाँद पे, इसी साल कर देगा। तो ये रशिया करेगा 45 साल के बाद चाँद पे वो अपना मिशन करेगा। तो और लूना 26 भी करेगा, लेकिन लूना 26 बाद में करेगा 2023 या 2024 में करेगा। तो लूना 25 मिशन जो है 45 साल के बाद चाँद पे रशिया अपना कोई मिशन करेगा। भारत और कौन सा देश मिलकर हाइड्रोजन टास्क फोर्स लॉन्च कर रहे हैं? हाइड्रोजन टास्क फोर्स ये लॉन्च कर रहा है अमेरिका और इंडिया मिलकर। हाइड्रोजन इकोनॉमी के लिए भारत में हाइड्रोजन और हीलियम की कमी ना हो इसलिए। कौन सा स्टेडियम है इंडिया का जहाँ पे T twenty world cup final खेला जाएगा? T twenty world cup final नवंबर में इस साल खेला जाएगा और ये होगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम। मोटेरा स्टेडियम जो है अहमदाबाद, गुजरात में। अब इसका नाम पलटकर नरेंद्र मोदी स्टेडियम रख दिया गया है। तो जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा इसी साल इंडिया में, उसका फाइनल यहाँ पे होगा। मुरली एम नटराजन, ये कौन से बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ बने हैं दोबारा? ठीक है, कौन से बैंक के ये मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ बने हैं? ये बैंक है डीसीबी बैंक, प्राइवेट बैंक है DCB bank. Reserve bank of India ने एक कमेटी बनाई है, इसके चेयरमैन कौन है? ये एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज़ जो होती हैं, उनके कामकाज की समीक्षा करेंगी, यानी उनके काम को ये रिव्यू करेंगी वर्किंग को एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज़। तो इसके चेयरमैन होंगे सुदर्शन सेन सुदर्शन सेन। और यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये छह भाषाओं के लिए दिवस है, यूनाइटेड नेशन की छह ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। अरबी भाषा के लिए 18 दिसंबर, चाइनीज़ के लिए मैंडारिन 20 अप्रैल, इंग्लिश 23 अप्रैल, फ्रेंच 20 मार्च, रशिया 6 जून और स्पेनिश 23 अप्रैल। तो आप देख सकते हैं अप्रैल में चाइनीज़, इंग्लिश और स्पेनिश तीन भाषाओं के दिन थे और इंग्लिश और स्पेनिश का एक ही होता है तेईस अप्रैल। भारतीय रेलवे अगले कुछ दिनों में पूरे देश भर में लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन और ऑक्सीजन सिलेंडरों के परिवहन के लिए कौन सी ट्रेन चलाएगा? तो इन ट्रेन का जो नाम रखा गया है, ऑक्सीजन एक्सप्रेस रखा गया है। Oxygen express. Covid के मामले जो हैं उनको कम करने के लिए, कोविड केसेस को कम करने के लिए जन अनुशासन पखवाड़ा किस राज्य ने शुरू करा? जन अनुशासन पखवाड़ा एक तरह का लॉकडाउन था राजस्थान सरकार का, तो आंसर है राजस्थान। भारत का पहला ये डिस्क फुट चमगादड़ है, बैट है, डिस्क फुटेड बैट, ये अभी अभी कहां पे डिस्कवर किया गया? तो ये अभी अभी मेघालय में डिस्कवर किया गया, मेघालय में। और मेघालय का जो स्टेट एनिमल है वो है क्लाउडेड लेपर्ड। मेघालय में नोकरेक और बालफक्रम दो नेशनल पार्क है। इस देश ने एक इकोसाइड बिल तैयार करा है। अगर आप पर्यावरण को नुकसान पहुंचाएँगे, एनवायरमेंट को डैमेज करेंगे तो आपको सजा मिलेगी। तो इकोसाइड बिल लेकर आया है फ्रांस। फ्रांस के राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रॉन और इमैनुअल मैक्रॉन की पार्टी का नाम है एन मार्शे। भारत का कौन सा राज्य है जो धामरा नदी पे एक रोपेक्स जेटी शुरू कर रहा है? ठीक है, धामरा नदी पे, तो याद रखिए ये नदी उड़ीसा में बहती है और ये जो जेटी है ये किसको जोड़ेगी? ये रोपेक्स जेटी है जो ग्रीस में बनती है, ये जोड़ेगी भद्रक डिस्ट्रिक्ट को केंद्रपारा से। भद्रक डिस्ट्रिक्ट में एक जगह है कनी नाली, जो आप अपनी फोटो में देख सकते हैं स्क्रीन पे, कनी नाली, कनी नाली भद्रक में है, उसको जोड़ेगी तालाचुआ से और तालाचुआ जो है वो केंद्रपारा डिस्ट्रिक्ट में आता है।
एक स्मार्टफ़ोन कंपनी है टेक्नो, इन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो टेक्नो कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं आयुष्मान खुराना। आयुष्मान खुराना। कौन सा देश है जो 2024 में अपना चाँद पे मिशन करेगा जिसका नाम है Rashid lunar rover? Rashid lunar rover तो इसको भेजेगा यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स इसको भेजेगा। और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने अपना मंगल ग्रह पे मिशन किया था जिसका नाम है अल अमल। डीआरडीओ की कौन सी लेबोरेटरी है जिसने S P O two blood oxygen saturation आधारित एक ऑक्सीजन डिलीवरी सिस्टम शुरू करा है? तो यह शुरू करा है डेबेल बेंगलुरु ने। डेबेल डेबेल मतलब डिफेंस बायो इंजीनियरिंग, आप स्लाइड पे लिखा हुआ देख सकते हैं, defence bio engineering and electromedical laboratory Bangalore. दुनिया का पहला कंट्री कौन सा है जिसने जो एक बिल लेकर आया है, आपको यह रिपोर्ट करना पड़ेगा अब कि आप जो भी बिजनेस कर रहे हैं उसका वातावरण पर क्या दुष्प्रभाव पड़ेगा। जलवायु परिवर्तन अगर होगा तो आपको पहले ही बताना पड़ेगा कि इस बिजनेस से जो भी बिजनेस आप कर रहे हैं इससे पर्यावरण पर कितना नुकसान होगा। तो ऐसा बिल लेकर आया है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री हैं जैकिंडा आर्डन। अभी अभी एक किताब लिखी गई है द क्रिसमस पिग, इसको किसने लिखा है? द क्रिसमस पिग को लिखा है जे के राउलिंग ने। जे के राउलिंग दुनिया की सबसे अमीर लेखिका हैं और हैरी पॉटर भी इन्होंने लिखी थी। भारत कौन से देश के साथ मिलकर एक एग्रीमेंट कराए, समझौता कराए, cities combating plastic entering the marine environment, यानी कि समुद्री पर्यावरण में प्रवेश कर रहे प्लास्टिक कचरे को कम करने के लिए। हमारे समुद्रों में प्लास्टिक बढ़ता जा रहा है, उसको कम करने के लिए। तो इसको कम करने के लिए हमने समझौता जर्मनी के साथ किया है। तो आंसर है जर्मनी। फ्लिपकार्ट जो है वो उसने क्लियर ट्रिप को खरीद लिया है, वेबसाइट को, क्लियर ट्रिप, ये ऑनलाइन ट्रैवल वेबसाइट है क्लियर ट्रिप, कितने में खरीदा है? ये खरीदा है फोर्टी मिलियन डॉलर, चार करोड़ अमेरिकी dollar. World press freedom index में इंडिया का रैंक क्या था? विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, इसमें हमारा रैंक है 180 कंट्रीज में 142, 180 कंट्रीज में 142। सबसे आखिर में है इसमें एरिट्रिया 180 नंबर पे एरिट्रिया, और नंबर वन कंट्री है नॉर्वे। नॉर्वे में सबसे ज्यादा प्रेस फ्रीडम है, तो नंबर वन कंट्री इसमें नॉर्वे है। जगन अन्ना विद्या देवन्ना योजना, ये कौन से राज्य की योजना है? जगन अन्ना विद्या देवन्ना योजना आंध्र प्रदेश की योजना है, आंध्र प्रदेश की योजना है। इसमें बेसिकली जो बैंक अकाउंट है मदर्स के, माताओं के, उनमें पैसा दिया जाता है जिससे वो अपने बच्चों की पढ़ाई करवा सकें। विद्या देवन्ना। इसके अलावा अम्मा वोडी, वसती देवन्ना, जगन अन्ना गोरू मूढ़ा, ईबीसी नेस्थम, बहुत सारी योजना आंध्र प्रदेश की सरकार ने शुरू कर रखी है। हमारी जो नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी है जो चेक करती है खिलाड़ियों ने ड्रग्स का सेवन तो नहीं किया, उनके डायरेक्टर जनरल कौन बनेंगे, उनके चीफ कौन बनेंगे? तो इनके चीफ बनेंगे सिद्धार्थ सिंह लॉन्ग जाम। सिद्धार्थ सिंह लॉन्ग जाम। भारत का अड़सठवां चेस ग्रैंड मास्टर कौन बना है? इसका नाम है अर्जुन कल्याण और ये तमिलनाडु का खिलाड़ी है। ये भारत का अड़सठवां शतरंज ग्रैंड मास्टर बना है। भारत को हाल ही में संयुक्त राष्ट्र की कौन सी एजेंसी है या बॉडी है जिनमें इलेक्ट किया गया है? तो याद रखिए इंडिया अपराध निरोधक और आपराधिक न्याय आयोग यानी commission on crime prevention and criminal justice, UN women और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम यानी विश्व खाद्य कार्यक्रम, तीनों में चुना गया है। तो इसका आंसर है all of the above, all of the above. Mount Annapurna, इस पे चढ़ने वाली पहली भारत की महिला कौन बनी है? पहली इंडियन वुमेन, इनका नाम है प्रियंका मोहिते और ये महाराष्ट्र की हैं, सतारा डिस्ट्रिक्ट की हैं प्रियंका मोहिते।
रासायनिक हथियार निषेध संगठन, जिसे बोलते हैं ओपीसीडब्ल्यू यानी organisation for the prohibition of chemical weapon, इसमें एक्सटर्नल ऑडिटर के तौर पे कौन नियुक्त किया गया है? इंडिया का कौन व्यक्ति है? तो ये है गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू। और ये जो ओपीसीडब्ल्यू है, इसका हेडक्वार्टर कहां पे है इस संगठन का? ओपीसीडब्ल्यू का हेडक्वार्टर द हैग नेदरलैंड में है, the Hague Netherland. Indian naval air squadron यानी इनास 323, ये हाल ही में कौन से एयर स्टेशन पर कमीशन किया गया है? तो ये कमीशन किया गया है आईएनएस हंसा। ये एक एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर है, हमारा खुद का देसी बनाया हुआ। तो ये आईएनएस हंसा के ऊपर रहेगा गोवा में। कौन सा आईआईटी है जिसने कोवी रैप को कमर्शियली लॉन्च कर दिया है? कोवी रैप डायग्नोस्टिक टेक्नोलॉजी है, इसको लॉन्च करा है आईआईटी खड़गपुर ने। आईआईटी खड़गपुर। प्यूमा कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? प्यूमा कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं वॉशिंगटन सुंदर और देवदत्त पडिक्कल, क्रिकेट खिलाड़ी हैं दोनों, वॉशिंगटन सुंदर और देवदत्त पडिक्कल। और हमारा आज का आखिरी सवाल, अभी अभी इंडिया और फ्रांस के बीच में वरुण युद्ध अभ्यास हुआ, नेवल समुद्री युद्ध अभ्यास हुआ वरुण, इसमें इस बार और कौन से कंट्री ने हिस्सा लिया था? इस बार इसमें यूएई भी था, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स भी था, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स भी था, ध्यान रखिए। और ये एक्सरसाइज भारत और फ्रांस के बीच में 1993, उन्नीस सौ तिरानवे से हो रही है, लेकिन इसका नाम वरुण रखा गया था 2001 में। तो ये था हमारा तीन सौ best जो क्वेश्चन है अप्रैल के हिंदी में part 3। मिलते हैं बहुत जल्दी पार्ट 4 में। Thank you for watching study iq.